हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? देवशयनी एकादशी आ गई है, chaturmaas प्रारंभ हो चुका है। बहुत ही खूबसूरत एकादशी है और ये चार महीने जब किसान अपने अपने खेतों में काम करते हैं, हमारे हिंदू धर्म में उनको आराम देने के लिए सभी जो प्राकृतिक जिम्मेदारियां हैं जैसे कि विवाह संस्कार, मुंडन संस्कार, कोई भी शुभ काम, गृह प्रवेश आदि, इन सब से मुक्ति दे करके भगवान के पूजा पाठ और अपनी खेती के कामों को करने के लिए निश्चिंत कर दिया गया है। दोस्तों, chaturmaas कहते हैं इनको। वर्षा ऋतु का प्रारंभ हो चुका है और वर्षा ऋतु के प्रारंभ के साथ ही देवशयनी एकादशी है। ऐसा माना जाता है कि इस देव एका, शयनी एकादशी में भगवान विष्णु यानी भगवान हरि चार महीने के लिए सो जाते हैं। दोस्तों, इस देवशयनी एकादशी के अवसर पर जो भी लोग विष्णु भगवान का पूजन, व्रत आदि सच्चे दिल से करते हैं, ऐसा माना जाता है उनको नरक के भोग नहीं भुगतने पड़ते और यहीं पे उनको पृथ्वी पे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। हमारी भारतीय संस्कृति में कोई भी व्रत, नियम और पूजा पाठ आदि का विधान मौसम एवं प्रकृति को ध्यान में ही रख करके किया गया है। दोस्तों, देवशयनी एकादशी के दिन से कार्तिक महीने की शुक्ल दश शुक्ल पक्ष की दसवीं तक कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। मांगलिक कार्य अर्थात क्या? गृह प्रवेश, विवाह, देवताओं की प्राण प्रतिष्ठा, यज्ञ, हवन संस्कार आदि। इन कार्यों में देवताओं को विशेष रूप से भगवान विष्णु की उपस्थिति बहुत ही ज़रूरी होती है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये उनका शयन का समय है, इसलिए उनकी निद्रा में खलल ना पड़े, इसलिए सभी शुभ कार्य हरिशयन एकादशी के बाद से बंद कर दिए जाते हैं। फिर ये कार्य शुरू होते हैं देव उत्थान एकादशी के बाद से। आपको अगर याद होगा, तुलसी विवाह हम जिस दिन करते हैं कार्तिक के महीने में, दिवाली के बाद जिस दिन हम तुलसी माता का विवाह करते हैं, देव उठानी एकादशी भी उसको हम कहते हैं। और इस अवधि में कोई भी विवाह आदि शुभ कार्य टोटली पूरे पूर्ण रूप से बंद कर दिए जाते हैं, क्योंकि ये विष्णु भगवान का निद्रा काल कहलाता है। इन दिनों में तपस्वी जो होते हैं वो एक ही स्थान पर रहकर तप करते हैं और धार्मिक यात्राओं में भी केवल ब्रज की यात्रा ऐसा माना जाता है की जा सकती है। ब्रज की यात्रा के विषय में ये मान्यता है कि इन चार मासों में सभी देव एकत्रित होकर के तीर्थ ब्रज में निवास करते हैं और बेवती पुराण में भी इस एकादशी का वर्णन किया गया है। ये एकादशी उपासक की सभी कामनाओं को पूर्ण करती है और इस एकादशी को देव प्रबोधिनी एकादशी के नाम से भी हम जानते हैं। दोस्तों, आपको विधि बता दूं, उसके बाद इस व्रत की कथा और इस दिन क्या आपको उपाय करने हैं वो भी मैं आज बता दूंगी।
देवशयनी एकादशी व्रत को करने के लिए व्यक्ति को इस व्रत की तैयारी दशमी तिथि की रात्रि से करनी चाहिए। दशमी तिथि की रात्रि के भोजन में किसी भी प्रकार का तामसिक प्रवृत्ति का भोजन आपको नहीं करना है। भोजन में नयो नमक का प्रयोग करना भी पूर्ण रूप से वर्जित माना जाता है। इससे माना जाता है शुभ फलों में कमी आती है। व्यक्ति को भूमि पर शयन करना चाहिए और जौ, मांस, गेहूं तथा मूंग की दाल का सेवन करने से बचना चाहिए। ये व्रत दशमी तिथि से शुरू होकर के द्वादशी तिथि के प्रातः काल तक चलता है। उसके बाद हम पारण करते हैं। दोस्तों, दशमी तिथि और एकादशी तिथि दोनों ही तिथियों में सच बोलना, दूसरों को दुख नहीं पहुंचाना, अहित होने वाले शब्द का प्रयोग करना, गलत काम कोई भी करने से बचना चाहिए। इस दिन उपवास करके भगवान विष्णु को सोने, चांदी, तांबे या पीतल की मूर्ति को पीताम्बर से सजाकर सफ़ेद वस्त्र से गादी तकिया वाला छोटा सा एक पलंग ले लें, उस पर शयन कराना चाहिए। इस दिन से chaturmaas या chaasa जो हम कहते हैं दोस्तों, वो प्रारंभ हो जाता है। chaturmaas का मतलब क्या हुआ? चार महीने। आषाढ़ शुक्ल एकादशी से कार्तिक शुक्ल द्वादशी तक के चार महीने को हम chaturmaas बोलते हैं। इन चार महीनों में अपनी इच्छा के अनुसार उपयोग के पदार्थ का त्याग एवं ग्रहण करना शुरू होता है। जैसे मधुर स्वर के लिए गुड़, लंबी उम्र और संतान प्राप्ति के लिए तेल, शत्रु बाधा से मुक्ति के लिए कड़वा तेल, सौभाग्य प्राप्ति के लिए मीठा तेल आदि का त्याग किया जाता है। इसी प्रकार अगर आप वंश वृद्धि करना चाहते हैं तो उसके लिए दूध का, बुरे कर्म से के फल से मुक्ति के लिए उपवास करने का व्रत लिया जाता है। देवशयनी एकादशी के दिन आपको सुबह सुबह जल्दी उठना चाहिए। घर की साफ सफाई करके दरवाजे पे जैसे हल्दी का जल मैं बोलती हूँ वो ज़रूर छिड़कें। नित्य कर्म से निवृत्त हो जाएं। स्नान करके पवित्र जल से पूरे घर में छिड़काव करें। गौमूत्र से अगर आप छिड़काव करते हैं तो वो करें। और घर के पूजन स्थल या किसी भी पवित्र स्थल पर प्रभु श्री हरि विष्णु का सोने, चांदी, तांबे या पीतल की मूर्ति की स्थापना कर लें। इसके बाद इस मूर्ति की आपको षोडश उपचार पूजा करनी है। इसके बाद भगवान विष्णु को पीताम्बर यानी पीला कपड़ा आदि से विभूषित करना है। व्रत की कथा सुननी है। इसके बाद आरती करके प्रसाद वितरण करना है। अपने सामर्थ्य के अनुसार ब्राह्मणों को भोजन कराना है और दक्षिणा देकर के विदा कर देना है। अंत में सफेद चद्दर से ढककर गद्दे तकिए वाले पलंग पर श्री विष्णु भगवान को शयन कराएं और स्वयं धरती पर सोएं। धर्म शास्त्रों के अनुसार यदि व्रत रखने वाला chaturmaas के नियमों का पालन करे तो उसे देवशयनी एकादशी व्रत का संपूर्ण फल मिलता है।
दोस्तों, आषाढ़ के शुक्ल पक्ष में एकादशी के दिन उपवास करके भक्ति पूर्वक chaturmaas व्रत के नियमों का ग्रहण करें। श्री हरि के योग निद्रा में चले जाने के पर वैष्णव चार मास तक भूमि पर शयन करते हैं। भगवान विष्णु की शंख, चक्र, गदा और कमल धारण किए हुए स्वरूप वाली सौम्य प्रतिमा को पीताम्बर जरूर पहनाना है और मुलायम तकिया ध्यान रखें उनको देना है। विष्णु भगवान की अगर आपके पास प्रतिमा है तो उसको दूध, दही, शहद, लावा और शुद्ध घी से नहलाकर चंदन का लेप करना है। इसके बाद धूप दिख दिखा करके मनोहर पुष्पों से उनका श्रृंगार करना है। उनकी प्रार्थना करें, हे जगन्नाथ, आपके सो जाने पर यह सारा जगत सुप्त हो जाता है और आपके जागने पर संपूर्ण चराचर जगत जागृत हो उठता है। ओम नमो नारायणाय या ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का तुलसी की माला से रोज चार महीने तक अगर आप एक माला का जप कर सकें तो बहुत ही फायदा होगा और भगवान विष्णु का ध्यान करें। अगर आपको ये मंत्र आता है तो आप कर सकते हैं। शांताकारम भुजग शयनम पद्मनाभम सुरेशम विश्वाधारम गगन सदृशम मेघवर्णम शुभांगम लक्ष्मीकांतम कमलनयनम योगी विध्यानम गम्यम वंदे विष्णुम भव भयहरम सर्वलोकैकनाथनम। दोस्तों, जिनकी आकृति अतिशय शांत है, जो शेषनाग की शैया पर शयन किए हुए हैं, जिनकी नाभि में कमल है, जो देवताओं के भी ईश्वर और संपूर्ण जगत के आधार हैं, जो आकाश के समान सर्वत्र व्याप्त हैं, नीली मेघ के समान जिनका वर्ण है, जिनके सभी अंग अति सुंदर हैं, जो योगियों द्वारा ध्यान करके प्राप्त किए जाते हैं, जो सभी लोगों के स्वामी हैं, जो जन्म मरण रूप भय का नाश करने वाले हैं, ऐसे लक्ष्मीपति कमल नेत्र भगवान विष्णु को मैं प्रणाम करता हूँ। दोस्तों, हरि कीर्तन करें। इस व्रत के प्रभाव से भक्त की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। दोस्तों, चौमासे में बादलों के कारण सूर्य और चंद्रमा से मिलने वाली ऊर्जा हम तक नहीं पहुंच पाती है। अधिक नमी वाले इस वातावरण के कारण हमारी पाचन क्रिया भी प्रभावित होती है। इसलिए ऋषि मुनियों द्वारा व्रत में एक बार एक दिन छोड़कर भोजन करने का विधान बताया है, जिसके पीछे भी यही कारण है कि चौमासे में अधिक मेहनत ना करने के बाद भी व्यक्ति स्वस्थ बना रहे और शारीरिक क्रियाओं का तालमेल बना रहे। दोस्तों, चौमासे के चार माह श्रावण, भाद्रपद, अश्विन और कार्तिक माह। श्रावण में आपको शाक का त्याग करना चाहिए, भाद्र में दूध का, अश्विन में दही का और कार्तिक महीने में दाल का त्याग किया जाता है। कथा ऐसे आती है कि पुराणों के अनुसार विष्णु भगवान चार मास सूतल में निवास कर बलि को दिया हुआ अपना वचन निभाते हैं। वामन अवतार में भगवान विष्णु ने दान के लिए प्रसिद्ध दैत्यराज बलि से तीन पग जमीन मांगी थी।
राजा बलि द्वारा वचन देने के बाद विष्णु ने एक पग में पृथ्वी, आकाश और दिशाओं को नाप लिया तथा दूसरे पग में स्वर्ग लोक ले लिया। तीसरा पग रखने के लिए बलि ने अपने आप को समर्पित कर दिया। इससे खुश होकर विष्णु ने भगवान बलि से वर मांगने को कहा। बलि ने कहा, आप हमेशा मेरे यहाँ निवास करेंगे। तब लक्ष्मी माता ने अपने स्वामी को बलि के बंधन से बचाने के लिए उसे रक्षा सूत्र बांधकर भाई बना लिया और स्वामी को वचन से मुक्त करने का निवेदन किया। बलि ने उन्हें वचन मुक्त तो कर दिया, पर चार माह तक सूतल लोक में रहने का वचन ले लिया। तभी से विष्णु भगवान द्वारा दिए गए वचन का पालन ब्रह्मा और महेश भी करते हैं। पुराणों में मान्यता है कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश बारी बारी से शयन करते हैं। विष्णु के बाद महेश अर्थात शंकर महाशिवरात्रि तक और ब्रह्मा शिवरात्रि से देवशयनी एकादशी चार चार माह तक सूतल यानी भूमि के अंदर निवास करते हैं। तो दोस्तों, ये तो हुई देवशयनी व्रत की कथा। अब मैं बता दूं आपको, इतना तक तो आपको रोज सुनना ही है, रोज करना चाहिए। और देवशयनी एकादशी वाले दिन तो खास करके आपको कुछ बारह उपाय मैं बता रही हूँ, उनमें से कोई भी एक उपाय अगर आप कर लेंगे तो इससे आपका भाग्य में बदलाव आता है। दोस्तों, एकादशी की शाम को तुलसी के सामने आपको गाय के घी का दीपक जलाना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र को बोलते हुए तुलसी की ग्यारह परिक्रमा करनी है। इससे घर में सुख और शांति बनी रहती है और किसी प्रकार के संकट आने वाले होते हैं उनसे मुक्ति मिल जाती है। एकादशी पर भगवान विष्णु की पीले फूलों से अवश्य पूजन करें और खीर बना करके उसमें तुलसी के पत्ते डाल करके भोग लगाएं। इससे घर में सुख शांति बनी रहती है। पीले रंग के फल, कपड़े और अनाज भगवान विष्णु को अर्पित करें। बाद में ये सभी चीज़ें आपको गरीबों को दान कर देनी है। एकादशी वाले दिन पीपल के वृक्ष पर आपको जल जरूर चढ़ाना है। पीपल के वृक्ष पर भगवान विष्णु का वास माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि उस दिन आप पीपल पर जल चढ़ाएंगे तो किसी भी प्रकार का आपके ऊपर कर्ज होगा उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। एकादशी वाले दिन सुहागन स्त्रियों को अपने घर बुलाकर फलाहार करवाएं और सुहाग की सामग्री भेंट करें। इतना ना कर सके तो कम से कम अपने घर की स्त्री को कोई भी सुहाग की वस्तु जरूर भेंट करें। धन लाभ के लिए एकादशी पर भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की भी पूजा जरूर करें। इससे सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। सुबह स्नान करने के बाद जब भगवान विष्णु का आप अभिषेक करेंगे, स्नान कराएंगे, तो हो सके तो उसमें केसर मिले हुए दूध से अभिषेक करें। इससे आपको अचूक लक्ष्मी और अकस्मात धन की प्राप्ति होती है। एकादशी की सुबह स्नान करने के बाद आपको श्रीमद् भागवत कथा का पाठ करना चाहिए। आप पाठ ना भी कर सके तो कम से कम श्रीमद् भागवत का श्रवण करें। इससे भगवान विष्णु बहुत ही प्रसन्न होते हैं। एकादशी पर तुलसी की माला से ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आपको एक सौ आठ मंत्रों का जप कम से कम ज़रूर करना है। आप चाहे तो एक, तीन, पाँच या ग्यारह माला भी कर सकते हैं। इस दिन आपको दक्षिणावर्ती शंख की पूजा करने से भगवान विष्णु व लक्ष्मी माता प्रसन्न होते हैं। इससे भी भगवान धन लाभ की, अकस्मात धन की बहुत ज़्यादा प्राप्ति होती है। दोस्तों तो कर लीजिए ये उपाय। एकादशी के दिन सुबह सुबह स्नान से पवित्र होकर के संकल्प करके भगवान विष्णु की पूजन करें और साथ में लक्ष्मी माता को ज़रूर मनाएं। हो सके तो निर्जल रहें और ना हो सके तो आप कम से कम एक वक्त फलाहार ज़रूर करें। विष्णु भगवान के नामों का स्मरण करें और अंत में ब्राह्मण को भोजन करवाएं, कीर्तन आदि करें, साथ में रात्रि जागरण करें और पारण करेंगे तब ब्राह्मण को भोजन करवाकर दक्षिणा देकर के विदा करने के बाद ही स्वयं भोजन करें। इस प्रकार किए गए इस व्रत को भगवान विष्णु तथा माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर के मन चाही वरदान देते हैं, मन चाही मनोकामना की पूर्ति करते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों। किसी भी प्रकार के प्रश्न हो प्लीज़ मुझे वीडियो के नीचे आप लिख के पूछ सकते हैं। अपने फ्रेंड्स और फैमिली से इन इस इंफॉर्मेशन को ज़रूर शेयर करें दोस्तों। बहुत बड़ी एकादशी है, chaturmaas लगने वाला है, chaasa शुरू होने वाला है और सबको पता होना चाहिए कि हमें क्या क्या इन मंथ में करने हैं और क्या नहीं करने हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों। खिलखिलाते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियो से कनेक्टेड रहें। Love you all friends, take care and जय माता दी।